दोस्तो आज के इस वीडियो में आपको जानने को मिलेगा कि किसी भी विरित का छेतरफल पाई आर इसक्वाइर ही क्यों होता है दूसरा चीज क्यों नहीं होता है यही चीज आपको इस वीडियो में सिखने को मिलेगा इसलिए आप इस वीडियो में उन तक बने रहिए आपको एकदम practical करके समझाये गया है चिंता नहीं करना है आपको पूरा समझ में आ जाएगा तो चलिए सुरू करते हैं दोस्तों जैसा कि हम सब जानते हैं कि किसी भी वरित का जो छेतरफल होता है एरिया होता है वो क्या होता है पाई आर इसक्वाइर हम इसी फर्मूला के द्वारा किसी भी वरित का चाहे वह वरित छोटा हो बड़ा हो या फिर एकदम विसाल हो उसका छेतरफल आसानी से निकाल लेते हैं केवल हमें उसका क्या पता होना चाहिए रेडियस पता होना चाहिए त्रीजिया पता होना चाहिए जैसे कि यह सरकल है अब सरकल के बीच में क्या होता है एक केंद्र होता है क्या होता है केंद्र center अब वो center और यह जो बाहर आपको दिख रहा है इसको लोग बोलते हैं परीधी बाहर का जो रास्ता दिख रहा है आपको उसको क्या कहते हैं परीधी तो center और परीधी का बीच का दूरी कहलाता है त्रिजिया मतलब की r radius clear और यह क्या है केंद्र है अब होता क्या है यहाँ पर अब यह फर्मूला निकल गया अब यहाँ पर यह जो पाई है वो है क्या चीज constant है constant मतलब की एकदम इस्थिरांग है इसका मान कभी भी बदलता नहीं है हम लोग पाई के जगा पर या तो फिर 22 बटा साथ ले लेते हैं या फिर 3.14 यह दोनों में से कुछ भी ले सकते हैं को एक परकार का irrational nobers है लेकिन हम लोग rational number के लिए ले लेते हैं हलाकि पाई का exact मान 22 बटा साथ या तो फिर 3.14 नहीं है लेकिन मान लेते है कि नहीं पाई के उपर वीडियो बनाया अगर आप इस वीडियो को नहीं देखे होंगे तो description में आपको link मिल जाएगा देखिए जो जो मैं आपको बताता हूँ उस वीडियो को देखते रहे है बहुत knowledge आपको मिल जाएगा clear? ठीक है? तो इस formula के दोबारा क्या है कि हमें केवल पता होना चाहिए यह इस R का मान किसका मान? R का मान यानि radius का मान पता है radius छेतरफल असानी से निकाल सकते हैं अब यह जो छेतरफल है एक चवली लंबाई और चवडाई पर डिपेंड करता है दो चीज़ पर किस पर? एक लंबाई पर और चवडाई पर छेतरफल एक च्वली लंबाई और चवडाई का गुननफल ही होता है इसलिए ना किसी भी चीज का छेतरफल जो होता है उसका unit square में आता है या तो वो meter square में रहेगा या तो centimeter square में रहेगा या तो फिर kilometer square में रहेगा या फिर millimeter square रहेगा या hectometer square रहेगा, nanometer square रहेगा square जरूर लगता है square क्यों जरूर लगता है क्योंकि देखिए, हम जानते हैं कि जो छेतरफल होता है, वो लंबाई गुना चवडाई से निकलता है तो लंबाई भी हम क्या लेते हैं, मीटर में मान के चली एक आयत है, क्या है आयत लंबाई का जो छेतरफल होता है, लंबाई गुने चवडाई, अब इसका लंबाई हम मान लेते हैं 5 मीटर, और चवडाई मान लेते हैं 3 मीटर, तब क्या करेंगे 5 गुना 3 करेंगे अब यहाँ पर जो 5 गुना 3 हम लोग 15 लिखते हैं एक्छवली यहाँ पर 5 रही था क्या था 5 मीटर था और यहाँ पर 3 ना ओकर क्या लिखेंगे 3 मीटर लिखेंगे अब 5 को गुना 3 से करेंगे तो 15 हो गया मीटर को गुना मीटर से करेंगे तो मीटर स्क्वाइर हो गया तो आयत था हमको सही ढंग से समझ में आ गया ठीक है लेकिन इस वीडियो में हम जानेंगे कि भाई यह जो वृत का जो छेतरफल पाई या रिस्क्वायर के दवारा निकाला जाता है आखिरकार यह आया कहां से कहां से उद्गम हुआ इसका और इसका मतलब क्या है कि क्या इसमें लंबाई और चवडाई निहीत है जो हमें एरिया निकाल करके बता रहा है यह सब इस वीडियो में आपको जानने को मिलेगा और वो भी एकदम प्रैक्टिकली आपको हम प्रैक्टिकल करके बताएंगे कि भाई कैसे लंबाई और चवडाई यहाँ पर गुननफल की रूप में है अलाकि यहाँ पर क्यावल रेडियस पता हो जैसे कि मानिके लिए वरित है अब यहाँ से यहाँ तक कलामबाई है 10 cm कितना है 10 cm आप क्या करेंगे 6 फल निकालना है तो A is equal to हो जाएगा क्या हो जाएगा पाई का मान हम जानते हैं कि 22 बटा 7 लीजिए या तो फिर 3.14 चलिए 3.14 लेते हैं गुना कर देंगे R square आप यहाँ R के जगापर 10 cm हो जाएगा 10 तो 10 का square कर देंगे तो 3.14 अज दस दहीं कितना हो जाएगा 100 हो जाएगा अब यहाँ पर गुना कीजिए तो 300 क्या आगे अच्छा हो दा आप किसमें था cm में तो cm square देखें cm square लग गया है हमजोर से कमजोर बच्चा भी समझ जा है कि नहीं अगर आप जानते हैं यह सब बात तो वीडियो को फास्ट करके देखिए है कि नहीं सारा चीज आपके हाथों में है चलिए इसको मिटा देते हैं अब देखिए एक चीज मैं आपको सबसे पहले समझा देता हूँ यहाँ जो πाई आप देख रहे हैं, आर का मतलब समझ रहे हैं कि भ대, आर जो है, यहां पर रेडियस है, तृजिया है, लेकिन जो πाई कॉनfel है, पाई का मतलब क्या होता है, देख़े पाई यहां पर तो क्या हो जाएगा यहाँ पर एकदम सीधा खिचेंगे आई से तो देखें यहाँ पर जो सीधी रेखा है जो सरकल को जो सरकल को दो बिंदू पर परदिछेद करता हो और केंदर से होकर गुजरता हो उस पूरी लंबी रेखा को हम लोग काते हैं ब्यास क्या काते हैं ब्यास उसी को इंगलिस में कहा जाता है डाइमेटर जिसको हम D से दरसाएं हैं अब यह जो ब्यास है मान किसे लिए यहां से यहां तक R है क्या है R है इसको थोड़ा समय यहां यह वाला मिटा देते हैं मिटाने के बाद में होगा क्या कि यहां से यहां से यहां भी R होगा तो R पलस R 2R हो जाएगा है कि नहीं तो यहाँ पाई बराबर में क्या हो जाएगा परीधी अब परीधी को आप कुछ भी मान लीजिए मान लेते हैं परीधी को तो circumference C मान लेते हैं ठीक है तो C बटा में क्या हो जाएगा D, D के जगा पर हम 2R लिख सकते हैं क्योंकि diameter 2R के बराबर होता है चलिए 2R लिख दिए अब देखिए इस 2R को इधर ले आएगे तो जाएगा 2PiR is equal to C यानि जो C है circumference है किसी भी वरित का जो circumference है बाहर का जो पत है उसका लंबाई कितना होता है 2PiR होता है 2PiR फर्मुला लगा कर निकाल सकते हैं तो यहां से एक चीज यहां पर आया कि अगर इसका पूरा बाहर किसी भी सरकल का बाहर का लंबाई निकालना हो एक दब अन्तिम छोरवला बाहर से जिसको हम लोग परिमाप कहा करते हैं लेकिन वृत के लिए का special नाम बोला जाता है परीधी, ठीक है, तो परीधी इस फर्मूला से निकलता है, 2 pi r से, ठीक है, अब यह जो परीधी का फर्मूला है, इस से आया, क्योंकि जो pi है, जो constant है, वो परीधी और ब्यास का अनुपात होता है, ठीक है, आप किसी भी परीधी या फिर किसी भी ब्यास वाला, आप ब्रित ले लें, हमेशा ये constant रहेगा, 3.14 ही रहेगा, ये change होने वाला नहीं है, चाहे ब्रित बड़ा रहे, या छोटा रहे, या फिर एकदम बिंदू की अकार का रहे, लेकिन हमेशा pi कमान 3.14 ही रहेगा, ठीक है, समयमारी बात, तो ही है pi, अब यहाँ पर आपको समझ में आ गया कि परिमाप कैसे निकालता है, मतलब कि परीध ही, अब सवाल सबसे बड़ा जो है आज की इस वीडियो का, कि pi or square आखिर कार आया कहा से, इसको समझे practically, देखे, थोड़ा सा वक्त लगेगा, लेकिन हा, वीडियो एकदम knowledgeable है, सम कि यह वरीत है, अब यहाँ पर यह जो वरीत देख रहे हैं, इसके अंदर भी बहुत सारा वरीत बनाया जा सकता है, कि नहीं, यहाँ पर हम बना देते हैं, इसके अंदर और भी बनाया जा सकता है, इसके अंदर भी बनाया जा सकता है, ठीक है, और भी अंदर जाते ते हम कहां मिल जाएंगे के अंदर पर मिल जाएंगे बहूत सारा यहाँ पर बनेगा बहूत सारा अर्भों घर्भों क्योंकि जो भृत है एक परकार का two dimensional आकरती है क्या चिया है two dimensional आकरती इसमें केवल X axis या तो फिर इधर X मानिया और इधर Y मालग कि अबल अग्दम पूरा ये कालपनिक priest है ठीक है यह दिखता नहीं है इसका मोटाई वगएरा कुछ होता नहीं है इसे मारकर ये 3 dimensional image है आकरतिय के लिए 2 dimensional को हम लोग छू नहीं सकते हैं महसूस कर सकते हैं लेकि छू नहीं सकते हैं चलिए तो देखे इस वृत को हम इस तरह से हम मतलब की सोच सकते हैं कि नहीं कि इस तरह से हो सकता है क्योंकि वृत जो बाहर वल आपको देख रहा है बाहर का पत एकदम एक बिंदू देखे ये बहुत सारे बिंदूओं से मिलकर बना है वृत जो है अर्वो घर्वो बिंदूओं से मिलकर बना है और जो बिंदू है और जो यहाँ पर एक निश्चित बिंदू रहता है हर बिंदू का डिस्टेंच समान होता है और वो दोनों बिंदूओं के बीच को तो दुरी दुरी कमलों क्या काते हैं, तो यह सब आपको पता होगा. छोटा छोटा चीज अठीक है? चलिए, आब यहाँ पर करेंगे क्या? आब यहाँ पर यह करने के बाद भी हम इसको काट देंगे. क्या करेंगे यहां पर देखेंब पी biography का तर देए आप इसको क्या करेंगे खोलेंगे भीद कवरिट को इस तरह से कार देंगे और जब खोलेंगे एकड़ में एकड़ समझर रेका है आप यहां पर आपको यह जो आपको अलग अलग दिख रहा है यह दिखेगा भी नहीं आप यहां से काट दिए आप काट के करेंगे इसको अलग क्या करेंगे अलग अलग जैसे ही करेंगे तो देखे यह बाहर वला अगर अलग करेंगे तो बाहर वला थोड़ा लंबा हो जाएगा तो देखे यहां पर आप लंबी रेखा देख रहे हैं ये बड़ा वाला वृत का परीधी है बड़ा वृत का परीधी है अब उसके सेकेंड में आएगे तो वृत थोड़ा छोटा हो जाएगा अगर छोटा होगा तो परीधी भी क्या होगा छोटा हो जाएगा उसके अंदर आएगे तो भी छ तरह का रेखा रहेगा अब देखें यहां पर क्या बन जाएगा एक परकार का ट्रेंगल बन जा रहा है कि नहीं देख सकते हैं क्या बन जा रहा है एक परकार का ट्रेंगल बन जा रहा है चलिए ट्रेंगल बना दियें अब इस ट्रेंगल में यह वाला जो है वो है 2 pi r आप कहेंगे भाई ये 2 pi r कहां से आया देखे अगर इस वरीत का ये जो बड़ा वरीत आप देख रहे हैं अगर उसका radius है r तो स्वभाविक है कि इस परीधी इसका परीधी क्या हो जाएगा 2 pi r हम तो आपको पहले ही बता चुके हैं सकते हैं कि किसी भी वरीत का अगर radius हो r तो उसका जो परीधी है याई चार ओर का लंबाई हो क्या होता है 2 pi r तो चलिए 2 pi r हो गया तो यही वाला बाहरे वाला नगे खोले थे तो वही बाहर वाला अगर खोले हैं तो उसका लंबाई तो 2 pi r ही रहेगा है कि नहीं अब इसका जो लंबाई है वो एक्चवली हो जाएगा क्या चीज r हो जाएगा हम थोड़ा सा खोल खोल करके क्या किये हैं दूर दूर में लिखें इसलिए थोड़ ज़्यादा लंबा दिख रहा है कोई दिक्कत नहीं है हालाक एकदम ऐसे होना चाहिए ऐसे त्रिभूज जो है एकदम ऐसे बनना चाहिए एकदम ऐसे परीधी वाला तो ज़्यादा लंबन हो जाएगा है कि नहीं और रेडियस तो कमीन रहेगा लेकिन आपको समझने लिख चलिए कोई दिक्कत नहीं है कोई प्रोबलम नहीं है ठीक है अब देखें यहाँ पर यह टू पाई आर हो गया और यह लाक्या हो गया आर हो गया हम जानते कि वह किसी भी त्रिभूज का छेतरफल जो है कहाँ पर लिखें थोड़ा सा हम चलते हैं नीचे की और इसको उपर ले जाते हैं हम जानते हैं कि जो त्रिभूज का त्रिभूज का जो छेतरफल होता है वो होता है एक बटा दो गुने आधार गुने क्या होता है उचाई होता है अब यहाँ पर एक बटा दो लिख देंगे अब आधार देखे आधार यही विल रहेगा क्योंकि उचाई इसी पर है तो आधार है 2 πाई आर और उचाई क्या है आर है तो ये वला जो 2 है ये वला 2 कट गया तो क्या ची बचा पाई बचा और आर को गुना आर से करेंगे तो आर इसक्वाइर तो देखे ये इस तिर्भूज का छेतरफल क्या आ गया पाई र इसक्वाइर आ गया आप देखे ये जो तिर्भूज बनाया गया था वो किसे बनाया गया था इस वृत से ही बनाया गया था यानि इस वृत में जितना material था उसी से एक खम बना दिये triangle तो क्या हुआ यहाँ पर इसका मतलब इस वृत का ही छेतरफल क्या हो गया वृत इसलिए वृत का छेतरफल क्या हो गया πाई आर स्कुआर हो गया और यही होता है जो आज के इस वीडियो में हम जानने वाले थे एक और तरीका है जिससे आप समझ सकते हैं अगर आपको यह वाला तरीका नहीं समयाया होगा तो और भी तरीका है चलिए वो भी तरीका आपको थोड़ा सा बता ही देते हैं मान के चलिए वRIT है एकदम 8 महीं बताथे ठीक है यह क्या है वRIT है अब इस वRIT को क्या करेंगे हम एकदम टुकड़ों में बाठ देंगे क्या किये बाठ below कितना टुकड़ा हुआ देख सकते हैं पाहला टुकड़ा दूसरा, तीसरा, चाउथा, पांचमा, छठा, सातमा, आठमा समझी की बराबर टुकड़ा है, क्लियर? आप क्या करेंगे? चलिए यह वाला जो पांचमा नमबर का टुकड़ा है उठाएं तो यहाँ पर रखें तो इस तरह से रहा फिर क्या कि हम छठा नमबर उठाएं तो यहाँ पर ले गएं यहाँ पर ऐसे करके इस तरह से रहा फिर सातमा नमबर को उठाएं तो इस तरह से यह वला है यह वला क्या है सातमा नमबर? फिर गएं पाहला नमबर उठाएं तो इस तरह से मिला फिर क्या कि यह तीसरा नमबर गए है तो इस तरह से हमें मिला ठीक है फिर इस तरह से करके इस तरह से मिलते गया और इस तरह से मतलब यहाँ पर देखेंगे इसे होता क्या है कि एक rectangle का निर्मान हो जाता है कि क्या चीज का rectangle का निर्मान हो जाता है यहाँ आपको तिर्चा लग रहा होगा लेकिन यहाँ पर इसको थोड़ा से यहाँ सीधा कर दीजिए और यह बला पस्ट्रा यहाँ पर एरिया ले लिजि तो ये वाला जो उपर वाला आपको कर्व दिख रहा है वो कर्व पता ही नहीं चलेगा और वो एक रेखा में विलिन हो जाएगा तो इससे होगा क्या? यहाँ पर एक rectangle करने मान हो जाएगा क्या हो जाएगा? rectangle करने मान यानि की आयत? आयत का से तरफल क्या चूता है? लंबाई गूने चवड़ाई अब यहाँ पर यह वाला जो आप देख रहे हैं एक्षवली होगा 2 pi r क्यों होगा? क्योंकि यह वाला जो है यह वाला आ कहां से रहा है? परीधी से आ रहा है बाहर वाला से आ रहा है तो बाहर का जो पूरा लंबाई है यह वाला, यह वाला, यह वाला सब को जोड़ेंगे तो क्या जाएगा? 2 pi r आ जाएगा क्या जाएगा? 2 pi r तो वही 2 pi r यहाँ पर लिखे हैं अब ये वाला जो है एक्षवली यहाँ पर जो उचाई है वो एक्षवली त्रीजिया है एकिने जब हम काट के ऐसे करके निकाल रहे हैं काट के जब निकाल रहे हैं तो एक्षवली क्या हो जा रहा है तो चलिए त्रीजिया हो गया मतलब की आर हो गया जब हम छेत्रफल निकालेंगे तो हम लोग जानते कि rectangle का छेत्रफल क्या होता है लाम बाई गुने चवड़ा यानि L गुने बी लेंथ गुने ब्रेथ ठीक है तो यहाँ पर तो आर था यहाँ पर मिट गया आर था और यह क्या है 2 pi r actually 2 pi r जो है इधर वला और यहाँ पर यहाँ पर क्या लेंगे L के जगा पर लेंगे pi r pi r क्यों लिए समझ माया क्योंकि भाई जब यह वला जो निकल रहा है आधा इधर आएगा आधा इधर आएगा तो आयत का जब छेत्रफल निकालते हैं एक ही तरफल लंभाई लेते हैं दोनों तरफल लंभाई ने लेते हैं तो एक तरफल लंभाई क्या है pi r तो इसलिए pi r लियें अब यह जो चवडाई है चवडाई यही रहेगा आर ही रहेगा ठीक है तो यह r हो जाएगा तो क्या यह pi r e square स्क्राइब इसलिए क्या हो जाएगा वृत का च्छहतरफल ही हो जाएगा पाई आरी स्क्वाइर तो इस तरह से आप शमझ गये होंगे कि रहे आपको समझ में आ गया होगा निश्ची तुर्प से और आपको जिंदगी भर भी याद रहेगा ठीक है थोड़ा सा इसको व बंदे मातरम